नमस्कार, मैं हूं पल्लवी सिंह और आप देख रहे हैं मेरे साथ Aaryaa News. रुक करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर की ओर। बता दें, उत्तर जोन में अब 43 पुलिस कर्मियों के तबादले कर दिए गए हैं। 21 दरोगा, 4 हेड कांस्टेबल के तबादले किए गए, 6 कांस्टेबल, 12 महिला कांस्टेबल के तबादले किए गए हैं। बता दें, उत्तरी जोन में ये बड़े तबादले की खबर सामने आई है। शिकायत मिलने पर दरोगा पर कार्रवाई भी की गई और डीसीपी उत्तरी ने पुलिसकर्मियों के तबादले कर दिए हैं। आपको बताएं, 43 पुलिसकर्मियों के तबादले किए गए, 6 कांस्टेबल और 12 महिला कांस्टेबल भी शामिल। शिकायत मिलने वाले दरोगा पर की गई कार्रवाई। डीसीपी उत्तरी ने किए पुलिसकर्मियों के तबादले। इसी बीच 43 पुलिसकर्मियों के किए गए तबादले। उत्तरी जोन में ये बड़ा फेरबदल किया गया है, जहां 43 पुलिसकर्मियों के तबादले कर दिए गए हैं। साथ ही 21 दरोगा, 4 हेड कांस्टेबल के तबादले कर दिए गए। अगली बड़ी खबर की ओर रुख करेंगे। Kanpur से यह खबर सामने आ रही है, जहां Barra के Singh Dhaba पर पुलिस ने छापेमारी की है। Kanpur के Barra में पुलिस की छापेमारी, कई शराबियों को पुलिस ने मौके से हिरासत में लिया है। साथ ही मौके पर शराब की बोतलें भी पुलिस ने बरामद की। खुलेआम शराब पिलाने की घटनाएं यहां पर हो रही थी और इसी के साथ ही अब पुलिस ने बड़ी कार्रवाई करते हुए गिरफ्तार किया है आरोपियों को और काफी चर्चित ढाबा ये। तो आपको बता दें, Kanpur के Barra से मामला सामने आया है, जहां किदवई नगर में पुलिस ने ये बड़ी छापेमारी की है। Barra में Singh Dhaba पर पुलिस की छापेमारी, सरेआम लोगों को शराब पिलाई जा रही थी, जिसके बाद पुलिस ने कार्रवाई करते हुए कई शराबियों को हिरासत में लिया और ये बड़ी कार्रवाई देखने को मिली है। ढाबा बंद कर दिया गया है। अगले आदेश तक ढाबा बंद करने के निर्देश दिए गए। Barra किदवई नगर में पुलिस की ये बड़ी छापेमारी की खबर आपको बता रहे हैं, जहां खुलेआम शराब पिलाई जाती थी। काफी चर्चित ढाबा जिस पर शराब पिलाए जाने का काम किया जा रहा था, जहां पर अब पुलिस ने छापेमारी कर अगले आदेश तक ढाबे को बंद करने के निर्देश जारी कर दिए हैं।
और वहीं जिले में डेंगू का कहर लगातार जारी है। एक और बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता दें, ताजा आंकड़ों को देखें तो डेंगू का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा। एक ही दिन में डेंगू के 5 मरीज मिले हैं। 2 मरीजों को जिला अस्पताल भेजा गया और निजी अस्पताल में भी मरीजों का इलाज जारी है। डेंगू में अब तक 11 मरीज सामने आ चुके हैं। निजी अस्पताल में मरीजों का इलाज चल रहा है। 11 मरीज सामने आए हैं। रोजाना बुखार से 300 से अधिक मरीज आ रहे हैं सामने। ग्रामीण इलाकों में नहीं हो रही जांच, लोगों का आरोप कोई जांच नहीं हो रही ग्रामीण इलाकों में। और इसी के साथ ही डेंगू के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। उत्तर प्रदेश के कई हिस्सों में डेंगू और वायरल बुखार का प्रकोप देखने को मिल रहा है। अमरोहा जिले में डेंगू का एक कहर लगातार जारी। एक ही दिन में सामने आए डेंगू के 5 मरीज, जिन्हें इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया। निजी अस्पताल में भी मरीजों का इलाज है जारी। साथ ही ग्रामीण इलाकों में जांच न होने से ग्रामीण परेशान। जिले में अब तक डेंगू के 11 मरीज मिल चुके हैं और इसके साथ ही यह आंकड़ा अभी भी बढ़ रहा है। लगातार डेंगू और वायरल बुखार के मरीज सामने आ रहे हैं। रोजाना बुखार के 300 मरीज सामने आ रहे हैं। भारतीय मौसम विभाग ने बताया है कि आज पूर्वी राजस्थान और गुजरात में बारिश की गतिविधियों में तेजी आ सकती है और आज से पूर्वी भारत में फिर से एक बार भारी बारिश की संभावना है। वहीं दिल्ली एनसीआर में छुटपुट बारिश होने की संभावना है और उसके बाद इसमें कमी आ सकती है। दिल्ली में अधिकतम तापमान 32 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचने के साथ ही शुक्रवार को मौसम उमस भरा रहा। आईएमडी ने आज दिल्ली में बादल छाए रहने के साथ ही गरज के साथ छींटे पड़ने और हल्की से मध्य बारिश होने का पूर्वानुमान भी जताया है। अधिकतम तापमान 33 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 24 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की आशंका जताई जा रही है। विभाग ने यह भी बताया कि 18 से 20 सितंबर तक के लिए ग्रीन अलर्ट जारी किया गया है। साथ ही 21 से 22 सितंबर के लिए येलो अलर्ट जारी है और येलो गंभीर मौसम का संकेत देता है। आईएमडी ने कहा है कि 19 और 20 सितंबर को उत्तराखंड में छुटपुट बारिश हो सकती है और इसी के साथ ही पारा भी लुढ़क सकता है। ऐसे में काफी व्यापक रूप से भारी गिरावट के साथ ही हरियाणा और चंडीगढ़ में भी बारिश की संभावना जताई गई है, लेकिन शुक्रवार के बाद इसमें कमी आ सकती है और अगले 5 दिनों के दौरान उत्तर पश्चिमी भारत के अन्य हिस्सों में हल्की से मध्य छुटपुट बारिश होने की संभावना है।